नमस्कार साथियों, भारत देश की राजनीति हाफ रही है। इस हाफती हुई राजनीति को सिर्फ और सिर्फ सत्ता ही चाहिए। एक ऐसी सत्ता जिसके लिए जरूरी नहीं है कि भारत देश के गवर्नेंस काम कर रही हो, कोई जरूरी ही नहीं है कि विपक्ष के तौर पर भारत देश के राजनीतिक पॉलिटिकल पार्टी कोई ऐसा विजन देने को तैयार हो जिसके जरिए अल्टरनेटिव यानी विकल्प की सोच लोगों के भीतर भी खड़ी होगा जाए। दरअसल यह राजनीति सत्ता की राजनीति है जिसके भीतर एक नैरेटिव की जरूरत होती है और उस नैरेटिव का मतलब बहुत क्लियर है, सामने वाले को हरा देना या फिर खुद को जीत रहे हैं इस नैरेटिव को आकर खड़ा कर देना। और अब जरा ध्यान दीजिए कि भारत देश की राजनीति में तमाम संस्थानों एजेंसियों को सत्ता अनुकूल हो जाना और वहां से बात निकलते निकलते भारत देश के संवैधानिक संस्थाओं में भी अपने दायरे में ले लेती है और यह धीरे धीरे पत्रकारों तक पहुंच जाती है। पत्रकार के भीतर के हर बोल, हर शब्द पता नहीं कि वो सत्ता अनुकूल हर किसी को लगने लगता है और सत्ता से जरा सवाल पूछने की ताकत धीरे धीरे गायब ही हो जाती है। लेकिन अब जरा सवाल चुनाव का है, चुनाव में भी वोटिंग के बाद का है और वोटिंग को लेकर के एग्जिट पोल जो इससे पहले भारत देश में कभी भी ऐसी परिस्थिति बनी ही नहीं थी कि एग्जिट पोल करने वाले जितने भी एजेंसियां हैं, जितनी भी संस्थाएं हैं, जिन जिन न्यूज चैनल के ऊपर वो दिखाई देती है, उनके बीच इतनी बड़ी रेखाएं दिखे जिसे कोई इस तरफ खड़ा हो तो कोई उस तरफ खड़ा हो, या इस तरफ और उस तरफ के बीच कौन खड़ा है यह कोई नहीं जानता। यानी दृष्टि सम है, समदृष्टि के आश्रय ही भारत देश में एग्जिट पोल होना चाहिए या फिर हो रहा है या किया जा रहा है, यह पहली बार देश में खड़ा हो गया है। उसकी एक कारण भी है, वह कारण इसलिए है कि राजस्थान और मध्य प्रदेश को लेकर के जो एग्जिट पोल सामने आ रहा है, निकल करके आया था कल, वो साफ तौर पे यह कह रहा था कि हर एग्जिट पोल करने वाला जो दूसरे एग्जिट पोल करने वाले के साथ जो है खड़ा ही नहीं है। और यकीन कीजिए कि इस देश के दस एग्जिट पोल जिन्होंने अलग अलग न्यूज चैनल और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, प्रेस मीडिया के जरिए अपने बातों को रखा, उसको जरा आप समझिएगा तो हो सकता है कि आपको एक बात नजर आएगी कि एक तरफ पांच तो दूसरी तरफ पांच, एक तरफ चार तो दूसरी तरफ छह। ऐसी परिस्थिति हो सकती है जो इससे पहले कभी हुआ नहीं था। ऐसा नहीं है कि एग्जिट पोल करने वाले गलत नहीं होते। जरा आप उस दिन को याद कीजिए, हरियाणा का चुनाव याद कर लीजिए, बिहार प्रदेश का चुनाव याद कर लीजिए, बंगाल का चुनाव, उस समय भी एग्जिट पोल करने वाले संस्थाएं गलत साबित हुए। लेकिन यह सवाल जो है भारत देश में पहली बार है कि भारत देश के भीतर एग्जिट पोल के जरिए कोई नैरेटिव सेट तो नहीं किया जा रहा है। और उस नैरेटिव सेट करने का मतलब यह है कि चुनाव परिणाम जो है जो निकल कर के आए, उसको लेकर के कोई भी एक झटका महसूस ना करे और वह यह न सोचे कि दरअसल वह जीत रहा था, वह हार कैसे गया। और जो जीत रहा है वह यह न सोचने लगे कि वह हार कैसे गया। इन दोनों सवालों के बीच लोगों का भी सवाल होता है। लोग भी उस नैरेटिव सेट करने की परिस्थिति में अपने आप को ले ही जाती है, क्योंकि भारत देश की राजनीति सिर्फ़ सत्ता ही देखती है। यहाँ के चुनाव विपक्ष को चुनने के लिए नहीं होता कि वह एक बेहतरीन विपक्ष चुन लेगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है देश में। सत्ता के लिए ही चुनाव लड़े जाते हैं तो सत्ता में कौन आ रहा है उसके लिए तर्क गढ़ने वालों की कमी ही नहीं होती, और जो हार गया उसके लिए तर्क गढ़ते हुए उसको खारिज करने की स्थितियाँ भी खूब होती है। इसीलिए किसी भी राज्य के भीतर किसी भी नेता को लेकर के अगर आप फैसला सुनते हैं या यह जीत गया तो आप यकीन कीजिए कि कल तक जो यह कहता था हार जाएगा और इस इस कारण से हारेगा, उसके बाद वह परिभाषा देंगे कि इस इस वजह से वो इसको जीतना चाहिए और यह जीत गया। देखिए, हम कहते थे यह जीतेगा तो जीत गया। नैरेटिव सेट करने का फ़ायदा किसे मिलता है? क्या वाकई कोई ऐसी परिस्थिति भारत देश के भीतर है जो वोटिंग के बाद भी नैरेटिव सेट कर राजनीतिक लाभ ले सकती है? जरा मुश्किल है सवाल ये। सवाल मुश्किल मुश्किल इसलिए भी है क्योंकि सिर्फ़ उसके बाद तो जनगणना का सेंसस जो होती है, वोटों की गिनती तो होती है, वही तो होगी। तो फिर इसमें क्या गड़बड़ी? इसके बावजूद जब मध्य प्रदेश और राजस्थान से आप निकलिएगा तो आपके सामने दर्जनों मुद्दे सामने आएँगे। लेकिन उससे पहले दो बातें आप समझ लीजिए। करीब करीब 20 से 30 सीटों के बीच में ऐसी सीटें भी है जो 2013 के भीतर 2018 में करीब करीब ढाई हज़ार वोट अगर इधर से उधर हो जाते तो दूसरा जीत जाता, यानी यह कहे मार्जिन जो दोनों का वो पाँच हज़ार से ज़्यादा नहीं था, ऐसे तीस सीटें थे। और ऐसे सीटों की तीस तादाद है अगर दोनों राज्यों में तो तीस तीस सीट है तो सोच लीजिए क्या होगा। और यही बीस तीस सीटों का पूरा खेल होता है क्या? और लोग जब वोट देती है, देते हैं, जनता वोट देते हैं, तो उसके बाद वो मान करके चलते हैं कि हमने वोट दे दिया, राजनीति तो गड़बड़ी कर सकती है, लेकिन पत्रकार कैसे गड़बड़ी करेगा, जो एग्जिट पोल कर रहा है वो कैसे गड़बड़ी करेगा। तो जरा एक एक पूरे फहरिस्त को आज देखते हैं, इन पन्नों को पलटे उससे पहले और दो बातें आपको क्लियर कर दे कि सबसे बहुत बड़ा सवाल मध्य प्रदेश को लेकर के, जो मध्य प्रदेश को लेकर के जब एग्जिट पोल सामने आया तो उसके बाद कांग्रेस के नेता जो मुख्यमंत्री पद के दावेदार है उन्होंने एक ट्वीट कर दिया। उन्होंने उसमें एक बात कही कि देश विजन से चलता है, देश टेलीविज़न से नहीं चलता है। और उसके ठीक बराबर में वहाँ के मुख्यमंत्री जो वर्तमान में जो शिवराज सिंह चौहान थे, उन्होंने पूरी योजनाओं की लिस्ट बताई और कहा कि देखिए इसीलिए हम जीत रहे हैं, हम इन इन योजनाओं को लेकर के सामने आए थे।
तो जरा लगता है आज बात की शुरुआत जो है उन्हीं योजनाओं के ज़रिए कर देनी चाहिए कि वहाँ के मुख्यमंत्री को भी लगा कि इन योजनाओं के कारण ही वह चुनाव जीत रहे हैं और उसमें जिन जिन योजनाओं का वो ज़िक्र किए, खासतौर पे केंद्र सरकार की योजनाएँ, वह योजनाएँ कर्नाटक में काम नहीं करती है, वह योजनाएँ हिमाचल में काम नहीं करती है, वह योजनाएँ बंगाल के भीतर काम नहीं करती है, लेकिन मध्य प्रदेश में करेगी काम। नैरेटिव सेट धीरे धीरे होता है कि पहले आज शिवराज सिंह चौहान को सुन लीजिए आप।
योजनाएँ भी, चाहे वो पीएम गरीब कल्याण योजना हो या पीएम किसान सम्मान निधि हो, पीएम आवास योजना हो या फिर मध्य प्रदेश की सरकार की योजनाएँ, चाहे वो लाडली बहना हो, जिसने बहनों की ज़िंदगी बदल दी, लाडली लक्ष्मी से लेकर लाडली बहना तक का महिला सशक्तिकरण का एक लंबा सफ़र है जिसने बहनों के हृदय में एक अलग स्थान भारतीय जनता पार्टी के लिए बनाया। और चाहे हमने पीएम किसान सम्मान निधि में सीएम किसान सम्मान निधि या कल्याण योजना की राशि जोड़ी हो, मुख्यमंत्री सीखो कमाओ योजना हो या अन्य बहुत सी योजनाएँ, ये उन्हीं को ढंग से नीचे पहुँचाने का परिणाम है कि भारतीय जनता पार्टी फिर शानदार बहुमत प्राप्त करने।
अब शिवराज सिंह चौहान को यह लगता है कि जो तमाम योजनाएँ थी, इसी कारण से उनको जीत जीत जो है एग्जिट पोल ने दिला दिया और उन्हें जीत मिलने वाला है मध्य प्रदेश में। दूसरी तरफ़ कमलनाथ ने जो ट्वीट किया कल, उसने कहा कि मैंने हमेशा आपसे कहा है कि देश विजन से चलता है, टेलीविज़न से नहीं। बहुत से एग्जिट पोल में कांग्रेस पार्टी की सरकार बनती हुई दिखाई दी है, जबकि कुछ एग्जिट पोल अन्य तरह की बातें कर रहे हैं। आपको इन सबसे अपना ध्यान जरा भटकने नहीं देना है और अर्जुन की तरह आपको निगाहें सिर्फ़ और सिर्फ़ अपने लक्ष्य पे रखनी है। आपको अपना पूरा ध्यान मतगणना के दिन पर लगाना है, यानी तीन दिसंबर, और ये सुनिश्चित करना है कि एक एक वोट कांग्रेस को जो मिला है वो इस दौर में वो सही तरीके से गिना जाए और प्रदेश में प्रचंड बहुमत से कांग्रेस की सरकार बने। इस बात का ज़िक्र कमलनाथ कर रहे थे। मतगणना पर ध्यान रखिए, यह कहने की ज़रूरत क्यों पड़ी कमलनाथ को? तो फिर क्या नैरेटिव सेट करने के बाद स्थितियाँ मतगणना के दौर में बिगाड़ी जाती है? ये कमलनाथ से कोई भी सवाल कर सकता है, कांग्रेस से सवाल कर सकता है, क्या ऐसी स्थिति आने वाली है? लेकिन सवाल एग्जिट पोल का। एग्जिट पोल जरा आप ध्यान दीजिए 2019 का हरियाणा का चुनाव, उसमें सी वोटर ने सिर्फ़ आठ सीट दी थी कांग्रेस को, लेकिन कांग्रेस को आई इकतीस सीटें और भाजपा को दिया था बहत्तर सीट, उसको आया चालीस सीटें।
2019 में हरियाणा प्रदेश के अंदर ये स्थितियाँ थी। ज़िक्र कर रहे हैं दो खास ऑर्गेनाइजेशन का, उसमें एक चाणक्य जो न्यूज़ 24 के साथ था, दूसरा एक्सेस जो आज तक इंडिया टुडे के साथ। 2020 बिहार के समय में अब जाइएगा तो उस समय में महागठबंधन को चाणक्य ने 180 सीटें दे दिया था, एक्सेस ने एक सौ बावन सीटें दी थी और सीटें आई कितनी थी? 110। सरकार किसकी बनी? बीजेपी की, जो कि साथ में नीतीश कुमार को लिए हुए थे। महागठबंधन को सत्ता नहीं मिली थी। गलत हो गया। 2021 पश्चिम बंगाल में पहुँच जाइए, पश्चिम बंगाल के भीतर भी जो 180 सीट टीएमसी को दी जा रही थी चाणक्य के ज़रिए, एक्सिस 143 सीटें दे रहा था। सीटें कितनी आई? 215। बीजेपी को सीट दे रहा था चाणक्य 108, एक्सिस दे रहा था 147। सीटें कितनी आई? 77। भाजपा को दोनों गलत साबित हो गए। सवाल यहाँ गलत और सही का भी नहीं है, सवाल तो उसके आगे उस नैरेटिव का है जो भारत देश की राजनीति को प्रभावित करती है और नैरेटिव बना करके जीतना और मतगणना का सवाल जो कमलनाथ ने उठा रहा लगातार, उस पर जरा आप ध्यान रखिए तो वो क्या है, सब कुछ जो है लोगों के लिए नैरेटिव बनाया जाता है। तो इस समय में कोई झटका किसी को ना लगे इसलिए बनाया जाता है। आप कुछ भी कह सकते हैं, लेकिन इस एग्जिट पोल के भीतर फिर आप एक बार झांकने का प्रयास कीजिए और जरा ध्यान से देखिए कि राजस्थान को चार हिस्से में बांटा जाता है। उन चार हिस्सों में जब आप बांट दीजिएगा तो उसमें मारवाड़, हरौती, शेखावटी और मेवाड़ का इलाका पड़ता है। अब जरा आप सोचिए कि जो 10 एग्जिट पोल निकल करके आए हैं, उन चार प्रदेशों के भीतर से किसी तीन के भीतर भाजपा आगे थी, यानी बीजेपी, यानी किसी तीन में, उसी तीन में कांग्रेस आगे थी। यह एग्जिट पोल का कमाल है। हम जरा उसके अंदर और झांकते हैं, जो दो खास तौर पे हम जो ज़िक्र कर रहे हैं, जो मध्य प्रदेश में और राजस्थान के भीतर जो जो दिया है वो चीजें शायद पलट सकती है, जो कहा जा रहा है उसके भीतर अगर झांकिएगा तो वहाँ पर भी आपको हरौती और शेखावटी और मेवाड़ के भीतर इन तीनों जगहों पे भी भिन्नता नजर आएगी। तीनों जगह पर उन लोगों के बीच में, उस ऑर्गेनाइजेशन संस्थाएँ के बीच में जिसके द्वारा की गई एग्जिट पोल के जरिए यहाँ पर भी वो वेरी कर रही। तो यहाँ पे एक सवाल और होता है, आप यह भी समझना चाहेंगे कि राजस्थान प्रदेश के भीतर तीन जो खुले तौर पर जो कांग्रेस के पक्ष में, सात बीजेपी के पक्ष में एग्जिट पोल करने वाले, मध्य प्रदेश के भीतर पाँच भाजपा के पक्ष में एग्जिट पोल कर रहे हैं, पाँच कांग्रेस के पक्ष में एग्जिट पोल आ रहा है। फिर एक ऐसी परिस्थिति में चीजें जो छत्तीसगढ़ तेलंगाना के भीतर नहीं है, ये सिर्फ़ दो राज्यों मध्य प्रदेश और राजस्थान के भीतर है। यह नैरेटिव और यह चुनावी जीत भारत देश की राजनीति को कैसे प्रभावित कर सकती है, राजस्थान और छत्तीसगढ़ और राजस्थान, सॉरी राजस्थान और मध्य प्रदेश। इससे पहले एक बात और, मध्य प्रदेश को लेकर के जो रेखाएँ बनाई गई एग्जिट पोल के ज़रिए, उसको भी जरा आप समझिए कि एग्जिट पोल के भीतर जो है दो हिस्सों में उसको चीज़ों को बांट दीजिए, जिससे और आप साफ़ हो पाएगा कि मध्य प्रदेश के भीतर जो है जो अलग अलग डिवीज़न या फिर क्षेत्र वाइज रहिए, जिसके भीतर बघेलखंड, भोपाल, बुंदेलखंड, महाकौ, मालवा, नर्मदापुरम और निवार का इलाका जो पड़ता है। इन जगहों पर जो बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ यहाँ पर यह है कि जहाँ जहाँ कांग्रेस आगे थी पिछले चुनाव में, जैसे वीट का इलाका था, जैसे महाकौशल का इलाका पड़ता था, आप ये मान लीजिए मालवा का इलाका पड़ता था, उसमें से 50 में से 26 कांग्रेस को 24 बीजेपी को। जो निवार का इलाका पड़ता था, जिसमें 16 में से 10 सीट कांग्रेस को मिल गई थी। इन चारों जगहों पर पिछले बार जहाँ पर कांग्रेस आगे थी, पिछले बार की जब वो पूरा एग्जिट पोल की परिस्थिति देखे, समझे तो इन जगहों पर एग्जिट पोल जो है 10 एग्जिट पोल को वहाँ पर हिस्से में ले लिया, नाइन इस टू वन का रेशियो। सिर्फ़ एक एग्जिट पोल कांग्रेस को इन जगहों पर कम सीटें दे रहा था, लेकिन बाकी नौ कांग्रेस के पक्ष में थे। इसके अलावे जो है बघेलखंड, भोपाल का इलाका, बुंदेलखंड का इलाका और नर्मदापुरम का इलाका, इन इलाकों के भीतर भाजपा जीत रही थी। यहाँ पर भी नौ इस टू वन का रेशियो था, जो कि पिछले बार की तुलना में भाजपा जीत रही थी। एक कह रहा था कांग्रेस, नौ कह रहे थे भाजपा, नाइन इस टू वन। यहाँ पे बहुत और पहले आप जागिएगा 2013 के भीतर। 2013 में भी जिन चार जगह पर कांग्रेस जीत रही थी, उस पीरियड में आप देखिएगा तो एट इस टू टू का रेशियो था और आठ दो का जो रेशियो था जहाँ पे भाजपा जीत रही थी, वहाँ पर भी आठ और दो का रेशियो था। अब एग्जिट पोल में भरोसा करना चाहिए, अब ये कहेंगे, लेकिन 2023 आते आते ऐसा क्या हो गया कि जिन चार जगहों पर कांग्रेस जीत रही है वह भी अलग अलग खंड के भीतर विभाजन है। अलग अलग खंड के मतलब ये भी होता है कि जो खास तौर पे जो हम आपको बताए चाणक्य को, एक्सेस को लीजिए, जो एग्जिट पोल करते हैं, जो सी ग्रुप का जो वोटर है उसको ले लीजिए, इन तीनों को जरा आप देखिएगा तो तीनों बैरी कर रहे हैं इस इलाकों को लेकर के, और इन आठों इलाकों को जरा एक ही दायरे में समेटिएगा तो आप जान करके हैरान होंगे कि कोई छह पर किसी को आगे पहुँचा रहा है, कोई चार पे दूसरे को आगे पहुँचा रहा है। दूसरी परिस्थिति थी कोई सात में आगे पहुँचा रहा था, दूसरे तरफ़ जो सात में आगे पहुँचा रहा था उसमें दूसरा ग्रुप कहता था ये सिर्फ़ तीन में आगे रहेंगे। यह इलाकों की परिस्थिति है जो खुले तौर पर नज़र आती है। क्या ये साइंटिफिक तरीके से संवैधानिक जो ये है पूरा, ये इन पे वोटिंग पैटर्न जो था इसको पकड़ पाया ये लोग या नहीं, या वोटर इन इंटेलिजेंस इस बार ज़्यादा था पिछले बार की तुलना में। लेकिन एक बात होता है कि वोटर का इंटेलिजेंसी जो होता है, अगर साइंस होती है तो वो भी पकड़ा जाता है। अब यहाँ पर एक बात और बहुत बड़ी है, मध्य प्रदेश और राजस्थान को यह कौन सा नैरेटिव है? दरअसल यह नैरेटिव 2024 को लेकर के है। यह नैरेटिव भाजपा की अपनी राजनीतिक प्रयोगशाला के मद्देनजर है। यह नैरेटिव जो है कांग्रेस राजनीतिक ज़मीन दिलाने की दिशा में कौन सा आगे नैरेटिव है, इस नैरेटिव को भी पढ़ते और पकड़ते समय कुछ पुरानी बातें भी सामने आई। आखिर ये बातें क्यों हुई, जरा इस चीज को लिए इशूज के ऊपर आप ध्यान दीजिएगा तो महिलाएँ जिसका ज़िक्र कर रहे थे शिवराज सिंह चौहान, लाडली बहना का ज़िक्र कर रहे थे, उन्हीं महिलाओं को लेकर के जो कम हुआ 500 का सिलेंडर मिलने लगा, वो राजस्थान में महिला पहुँच गई गहलोत के पक्ष में, यानी कांग्रेस के पक्ष में। जब लाडली बहना होते तो वो पहुँच गई भाजपा के पक्ष में, यानी बीजेपी के पक्ष में। यानी जिन जिन राज्यों में जहां जहां महिलाओं को जो दिया राज्यों ने, सत्ता ने, राजनीतिक दल ने मैनिफेस्टो के ज़रिए या खुला ऐलान कर दिया था, वहाँ वह वहाँ वहाँ महिलाएँ मूव कर गई या नैरेटिव पहला सेट हो गया इन दो राज्यों के बीच जो एग्जिट पोल कहता है। एक यहाँ पर और सवाल निकल करके आता है, कोई भी कर सकता है, क्या चुनाव के ठीक पहले जो ऐलान किया जाता है उसी के ज़रिए वोट मिलता है, तो फिर बाकी साढ़े चार साल पाँच साल जो काम करने की क्या ज़रूरत होती है? तो एग्जिट पोल की भूमिका को अगर समझे और इस दिशा में आगे देखे जो पूरा नैरेटिव सेट होता है, तो दूसरा यहाँ पे एक और उभरता है सवाल कि जो लंबे समय तक आंदोलन किया जा रहा था, आंदोलन किस पे किया जा रहा था? पुरानी पेंशन, कोल्ड पेंशन को लेकर के लोग इस समय में भूल गए। सरकारी कर्मचारियों के बीच आक्रोश था, जो मध्य प्रदेश का ज़िक्र करते हम, उसका भूल गए। किसानों के भीतर जो सवाल होते थे, क्या वो राजस्थान और मध्य प्रदेश दोनों के थे? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के तीन कानूनों के मद्देनजर क्या इस समय में किसान वो भी भूल गए? जो युवाओं के भीतर जो सवाल उभरता था, राजस्थान के भीतर पेपर लीक के मामले और उसके भीतर जो आक्रोश गहलोत को लेकर के था, क्या वह भी भूल गए? अगर इन एग्जिट पोल के ज़रिए आप देखिएगा तो भूल गए। दूसरे तरफ़ राजस्थान प्रदेश जाइएगा तो वहाँ भी भूल गए, वहाँ वह भाजपा के हक में चले गए। यह कमाल की परिस्थिति है और यहाँ कांग्रेस के, यानी युवा जिस चीज़ का।